हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल cric11forecast पे। इस वीडियो में हम बात करेंगे ENG versus PAK dream11 stats plus info, यानी England versus Pakistan ODI number 2 के बारे में बात करने वाले हैं। उम्मीद करता हूँ फर्स्ट वनडे काफ़ी लोगों का अच्छा गया था, मेजॉरिटी बहुत पॉजिटिव फीडबैक रहा और कुछ करेंगे ऐसा ही इस मैच में कि इस मैच में भी अच्छा कर पाएँ। सबसे पहले दोस्तों, अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लो, नीचे लाल बटन है वहाँ पे क्लिक करके सब्सक्राइब हो जाएगा। साथ ही में दोस्तों, आपने बेल आइकन नहीं दबाया तो बेल आइकन दबा लें ताकि आने वाली तमाम वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिले। और सबसे ज़रूरी और बेहद इंपॉर्टेंट चीज़ है टेलीग्राम पर जुड़ना। वो कैसे जुड़ना है, वीडियो की डिस्क्रिप्शन में भी लिंक मिल जाएगा, लेकिन सबसे आसान तरीका है टॉप का कमेंट देखिए जाके, नीचे जाके जब आप कमेंट्स देखेंगे सबसे ऊपर कमेंट में आपको मेरे कमेंट मिलेगा, जहां दो लिंक है, दोनों हमारे टेलीग्राम के। अगर एक वर्क नहीं करता दूसरा आपको ले आएगा, तो आपने आ जाना है। यदि आपसे कोई पैसे मांगे हमारे नाम पर, कभी भी पैसे ना दें, क्योंकि बहुत लोग ऐसा कर रहे हैं, मुझे बताना ज़रूरी रहता है, कभी भी किसी को पैसे ना दें। तो ये मैच खेला जाएगा लॉर्ड्स लंदन में। पिछला मैच यहाँ पे नहीं हुआ था, तो पिच के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है। एक ऐसी विकेट है जहाँ रन ट्रेडिशनली बहुत बनते हैं, लेकिन फास्ट बॉलर्स को सपोर्ट भी बहुत मिलता है। इंटरेस्टिंगली जो लास्ट वनडे यहाँ पे खेला गया था वो 2019 का वर्ल्ड कप फाइनल था, वो भी हम बात करेंगे और वही मैचेस हम यहाँ पे देखेंगे। CWC final 2019 14 जुलाई को खेला गया था न्यूजीलैंड इंग्लैंड के बीच में। वेरी गुड मैच, आपको पता है कि टाई हो गया था, सुपर ओवर में गया था, विकेट्स गई थी 18 इस मैच में, 16 फास्ट को गई थी और स्पिनर को विकेट ही नहीं था, तो काफ़ी अच्छा किया था यहाँ फास्ट बॉलर्स ने। बेन स्टोक्स ने 84 not out किए थे। इंटरेस्टिंगली उससे पिछला मैच पाकिस्तान यहाँ पे खेली थी, पाकिस्तान ने क्या किया था 315 पे 9 50 ओवर में। बांग्लादेश ने 221 पे 10 44 ओवर्स में ऑल आउट हो गए थे। 19 में से यहाँ 16 विकेट फास्ट को, 3 स्पिनर को। अगेन फास्ट बॉलर्स का डोमिनेशन, जबकि दो एशियन टीम्स के बीच में मैच था, ये एक नोटेबल बात है। और इंटरेस्टिंगली लास्ट मैच में जो जीरो करके गए इमाम उल हक, उन्होंने यहाँ पे 100 किया था पिछली बारी। बाबर आजम ने जो जिसने जीरो किया लास्ट मैच में, वो एक्चुअली इस ग्राउंड पे 96 करके गए थे, तो ये देख के चलना। और मेजर स्टार इस ग्राउंड पे रहे थे शाहीन शाह अफरीदी अपनी 6 विकेटों की बदौलत, जिसमें 3 विकेट बोल्ड थे, एक बोल्ड के 33 पॉइंट है, एक नॉर्मल विकेट के 25 पॉइंट, तो ये भी मैंने आपके लिए हाईलाइट किया। शादाब खान भी 2 विकेट लेके गए थे, एक रन भी किया था, बट ऑब्वियसली उसका कुछ खास एडवांटेज नहीं है, लेकिन 2 विकेट भी लिए थे। ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड का जो भी लास्ट मैच हुआ था यहाँ पे, इससे पहले उसमें भी 16 विकेटें फास्ट बॉलर्स को मिली थी। इंटरेस्टिंग स्पिनर्स में भी जो विकेट्स गई थी वो पार्ट टाइमर्स को गई थी। स्टीवन स्मिथ ने भी एक विकेट लिया था, केन विलियमसन ने भी इस मैच में एक विकेट लिया था। तो यहाँ पे क्लियर एडवांटेज फास्ट बॉलर्स का है और साथ ही में रन्स भी होते हैं। आपको यहाँ से पता लगेगा 315 हुए हैं। ये देखो, ये दो क्वालिटी बॉलिंग लाइनअप्स का मैचअप था। सिमिलरली यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड दो क्वालिटी बॉलिंग का लाइनअप था, मैचअप था। तो यहाँ पे आपको रन्स भी होते दिख सकते हैं। देखना रहेगा कि 250 तक ही जाता है या फिर वो 280 290 तक लेके जा सकते हैं। इनकी टीम दोस्तों काफ़ी इजीली मैच जीत के आई। पिछला टारगेट ज़्यादा मिला नहीं, 140 में टारगेट था। फिल सॉल्ट जल्दी आउट हो गए 7 रन करके। डेब्यूटेंट जैक क्रॉली ने 50 किया। मेरी टीम में आप मानोगे तो यही रीज़न थे जो मैं जीता। एक हद तक मेरे को लगा था कि साकिब महमूद भी और क्रेग ओवरटन भी डिफरेंशियल हैं, कुछ लोग नहीं लेके आए थे, लेकिन ये जो था ये आइसिंग ऑन केक था 58 not out Zak Crawley का।
बिकॉज आपको याद होगा वीडियो में इनका सिलेक्शन 25 परसेंट था, 16 परसेंट जब हमने लिया, लेकिन ये किक ऑन करके 40 तक गया और ये तो लगभग 58 तक गया। तो कहीं ना कहीं जैक क्रॉली वाला सिलेक्शन सबसे की बन गया। जेम्स विंस को दोस्तों बल्लेबाजी ही नहीं मिली, लेकिन वो बहुत एलिगेंट प्लेयर है, मुझे बहुत पसंद है। तो अगर पहले बल्लेबाजी करती है इंग्लैंड फिर तो आपके लिए एक बहुत अच्छे डिफरेंशियल बनेंगे। बेन स्टोक्स ऑब्वियस पिक है, अपने आप को ही पिक करते हैं, इतने अच्छे ऑलराउंडर हैं। जॉन सिम्पसन को खिलाया गया, मैं हैरान था, मुझे उम्मीद नहीं थी, बट अच्छा लगा कि जॉन सिम्पसन जो इतने टाइम से इंग्लिश क्रिकेट में खेल रहे हैं मिडिल सेक्स के लिए, उनको फाइनली मौका मिला। Lewis Gregory, Craig Overton, Brydon Carse और साकिब महमूद, मैट पार्किंसन आपको देखते मिलेंगे। सबसे शानदार बॉलिंग थी साकिब महमूद की। आपको मैं हर बार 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 बोल रहा था लास्ट वीडियो में, पीएसएल के फर्स्ट लेग के टॉप विकेट टेकर हैं, पाकिस्तानी बैट्समैन को ट्रबल किया था वहां पे। कल भी आपने यही देखा, मेडन ये लेके गए थे, चार विकेट लेके गए थे। लुइस ग्रेगोरी ने भी एक मेडन और एक विकेट, क्रेग ओवरटन दो wicket, Brydon Carse zero wicket, Matt Parkinson interestingly दो विकेट, बहुत अच्छे स्पिन बॉलर हैं। हालांकि पाकिस्तान के सामने इतनी विकेट ले जाएंगे ये थोड़ा मुझे डाउट था, बट वो लेकर गए। फिर भी आप देखोगे पाकिस्तान की टीम स्पिनर्स को अच्छा खेलती है, ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। बेन स्टोक्स एक ओवर छः पे जीरो। इनके बेंच पे David Payne, Dan Lawrence, Jake Ball, Ben Duckett और Will Jacks आपको देखने को मिलेंगे। देखते हैं कि कल किसी को मौका मिलता है या टीम सेम टीम से जाती है, क्योंकि उम्मीद यही है ज़्यादा प्लेयर्स को मौका मिला ही नहीं, सिर्फ टॉप थ्री को और बॉलर्स को ही मौका मिला। इंग्लैंड के फुल स्टैट्स प्लस इन्फो, हर एक प्लेयर का स्टैट जैसे मैंने आपको लास्ट मैच में दिखाया था, जहां जहां आपको स्टार दिख रहा है, स्टार का मतलब है वो ओडीडी क्रिकेट ज़्यादा खेले हैं, ओडीआई नहीं खेले थे इस सीरीज से पहले। तो अभी इनमें से कुछ प्लेयर्स ने डेब्यू कर लिया फाइनली। उन प्लेयर्स में कौन आते हैं? जॉन सिम्पसन आ जाते हैं, जॉन सिम्पसन के अलावा जैक क्रॉली आ जाते हैं। तो ये चीज़ें देख के चलना, ग्रेगरी की भी अब डेब्यू हो गई है, ठीक है। अब हम फ़खर जमान की टीम पाकिस्तान की बात करेंगे, जिन्होंने 47 किए और बाकी टीम सब कह रही थी हम रन ही नहीं करेंगे। अब मान के चलो इनके रन कितने थे 47, नेक्स्ट फाइव के आप रन देखो ऐड कर लो, आपको ये 47 भी नहीं मिलेंगे, 37 मिलेंगे। तो इनके साथ निभाना होगा किसी को। बाबर आजम बिल्कुल काबिल है, हम सब जानते हैं। इमामुल हक ने एक्चुअली यहाँ पे रन किए हुए हैं, बट जैसे कि हम बात करते हैं इमामुल हक की पहली बीस बॉल, वो उनको सर्वाइव करनी ज़रूरी है। अगर वो वो सर्वाइव नहीं करते तो उनको डेंजर रहता है, स्टार्टिंग में आउट हो जाते हैं। सर्वाइव किया तो वो लंबा इनिंग्स ही खेलते हैं। तो इमामुल हक का भी ध्यान रखना, ग्रैंड लीग पिक बनेंगे। लास्ट मैच में यहाँ पे इमामुल हक हंड्रेड और बाबर आजम 96 किए थे, ध्यान रखना। ऑब्वियसली बांग्लादेश की साइड थी, ये इंग्लैंड की साइड है, तो बॉलिंग में फ़र्क तो रहेगा। मोहम्मद रिजवान तेरह, सऊद शकील पाँच, मुझे टैलेंटेड प्लेयर लगते हैं। ऑब्वियसली स्टार्टिंग के मैचेस है और वो भी इंग्लैंड में आपने दे दिया उनको, तो खेलना थोड़ा मुश्किल है। लॉर्ड्स में जहाँ फास्ट बॉलर्स को सपोर्ट मिलता है तंग हो सकते हैं, बट इनकी एबिलिटी है आपको डिफरेंशियल जिताने की। ये मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि ये आपकी क्रेडिट मेंटेनर पिक भी बन सकते हैं और आपके गेम चेंजर भी। शान मकसूद उन्नीस रन, मुझे एक्चुअली लगा था कि थोड़ा बड़ा इनिंग्स खेल देंगे लास्ट मैच में, लेकिन उन्नीस पे आउट हो गए। शादाब खान तीस, फ़हीम अशरफ पाँच, हसन अली छः, शाहीन शाह अफरीदी बारह, Haris Rauf zero not out.
बॉलिंग में दोस्तों शाहीन शाह अफरीदी ने पाँच ओवर बाईस पे एक किया, ऑब्वियसली ओवर ज़्यादा सब लोग नहीं कर पाए। हसन अली की थोड़ी पिटाई हुई, चार ओवर तैंतीस पे जीरो, हारिस रऊफ चार ओवर अट्ठाईस पे जीरो, फ़हीम अशरफ पाँच ओवर तैंतीस पे जीरो, शादाब खान तीन ओवर बाईस पे जीरो, सऊद शकील पाँच बॉल में तीन रन खाए। अगर आप नोट करोगे, मेरे को समझ नहीं आया उस्मान कादिर क्यों नहीं खेले, मैंने पहले ही बोला था अगर मैनेजमेंट चाहेगी जीतना तो खिलाएगी, बट वो हुआ नहीं। अब उस्मान कादिर भी नहीं खेले, लेकिन यहाँ पे इंटरेस्टिंगली हसन अली और हारिस रऊफ दोनों को खिला रहे हैं, जो दोनों मैं कहूँगा डेथ बॉलर हैं। शाहीन शाह अफरीदी के साथ किसी ओपनिंग बॉलर मोहम्मद हसनैन जैसे बॉलर को खिलाना खराब नहीं होगा। हसन अली डेथ पे एकदम इंक्रेडिबल हैं, तो ये स्टैट्स देखकर ये मत सोचना कि भैया इनको छोड़ देते हैं, रिस्क ले सकते हो ऑब्वियसली, बट कहीं ना कहीं मेरे को लगता है डेथ में, यानी कि पहले अगर पाकिस्तान की बॉलिंग है, क्रूशल रहेंगे। पाकिस्तान के भी फुल स्टैट्स प्लस इन्फो है, जैसे मैंने आपको पहले इंग्लैंड के दिखाए, एक बार रीड करना किसी को नहीं आता, कोई पहली बार वीडियो देख रहा है तो बता दूं। यहाँ पर शादाब खान है, इनके स्टैट्स कैसे रीड करोगे, पैंतालीस मैच में चौबीस बार बल्लेबाजी करी, चौबीस इनिंग्स है, तीन सौ तिरासी रन किया, पच्चीस की एवरेज से, सेंचुरी एक भी नहीं है, लेकिन थ्री हाफ सेंचुरीज है, फिफ्टी नाइन विकेट्स है। इसी प्रकार हारिस रऊफ की बात करें या किसी ऐसे बॉलर की जिसने ज़्यादा मैच खेले हो, हसन अली फिफ्टी फोर मैच में तीन सौ बारह रन, तिरासी विकेट और इंग्लैंड में बेहतरीन रिकॉर्ड है। तो यहाँ पे बोल्ड एलबीडब्ल्यू परसेंटेज देखोगे, शाहीन शाह अफरीदी का बहुत अच्छा है thirty nine point two, Hasan Ali thirty seven point three, Mohammad Nawaz का तीस है, ठीक है, फ़हीम अशरफ का छब्बीस परसेंट है और बारह परसेंट है हारिस रऊफ का। जितना ज़्यादा परसेंटेज उतना बंदा लाइकली है बोल्ड एलबीडब्ल्यू करने को और वो ज़्यादा पॉइंट देता है, तेईस तेईस पॉइंट एक बोल्ड एलबीडब्ल्यू, नॉर्मल विकेट पच्चीस पॉइंट। कहीं ना कहीं आपका ओपोनेंट और आपने बॉलर अलग अलग लिया है, बाकी सब टीम सेम है और दोनों के बॉलर ने एक एक विकेट लिया, तो जिसके बॉलर ने बोल्ड एलबीडब्ल्यू किया वो गेम लेके जाएगा। ये क्रूशल है स्टैट, इसीलिए आपको बताया जाता है। बाकी cric11 forecast talking stats जैसे मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था वही चीज़ है। बाबर आजम का इंग्लैंड के सामने रिकॉर्ड अच्छा है, ठीक है, मोस्ट रन इनके इन्हीं के सामने है। बेन स्टोक्स का बल्ले से अच्छा रिकॉर्ड है, गेंदबाजी में स्ट्रगल किया है, 43 ओवर करके सिर्फ एक विकेट लिया है। अब इसको आप 44 कर दो क्योंकि एक और लास्ट मैच में डाल दिया। फ़खर जमान का बताया था इनके सामने अच्छा रिकॉर्ड है। इमामुल हक का बताया था इनके सामने अच्छा रिकॉर्ड है, लेकिन जीरो पे गए थे। हसन अली टॉप विकेट टेकर है इंग्लैंड की काउंटी में। मैं रिपीट कर रहा हूँ because ये आज के मैच में कुछ काम आ सकते हैं, ध्यान रखिएगा। दोस्तों यहाँ पे जब आप विकेट कीपिंग सेक्शन में आएंगे, फिल सॉल्ट यानी कि नमक, मोहम्मद रिजवान और जॉन सिम्पसन, आपको तीन प्लेयर मिलेंगे। आप फिल सॉल्ट और रिजवान दोनों को ले सकते हो। रिजवान को भी बल्लेबाजी मिलेगी because Pakistan के बैट्समैन आउट हुए बिना तो मानेंगे नहीं, और फिल सॉल्ट को भी मिलेगी, वो तो ओपनर हैं, तो दोनों को ले सकते हो। मैंने यहाँ मोहम्मद रिजवान को पिक किया, अनलेस बाबर आजम इमामुल हक टिक जाएं या फ़खर जमान कुछ बड़ा कर दे, इनको बल्लेबाजी मिलनी ही चाहिए। इन्हीं को मैंने अभी पिक किया है। बल्लेबाजी सेक्शन में दोस्तों लास्ट मैच में मैंने आपको कहा था इमामुल हक को मैं नहीं पिक कर रहा हूँ डिस्पाइट उनका गुड रिकॉर्ड इन इंग्लैंड। आज मैं आपको कह दूं कि आप इनको पिक कर सकते हो। लॉर्ड्स में लास्ट मैच में हंड्रेड किया है ये देखकर, और इनको ना आप नोटिस करना जब भी इनके पिछले इनिंग्स खराब गए हैं अगले मैचेस में कुछ बढ़िया करते हैं। हाँ, कई बार एक दो मैचेस खराब जाने के बाद करते हैं, तो क्या दूसरा मैच भी खराब होना देंगे या इसी मैच में कुछ अच्छा करेंगे, देखना होगा। रिसेंट फॉर्म इनका अच्छा नहीं रहा टू बी ऑनेस्ट, पीएसएल में भी कुछ नहीं किया और जितने मैचेस में इंटरनेशनली लास्ट मैचेस खेले हैं नहीं अच्छे रहे थे। हाँ, इंग्लैंड में रिकॉर्ड ज़रूर अच्छा है, ये फैक्टर इनके साथ जाता है।
मैंने दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले डेविड मलान को पिक किया। डेविड मलान को पिक करने का सिंपल रीज़न है, बहुत अच्छे प्लेयर हैं। टी ट्वेंटी क्रिकेट में हर बार बोलता हूँ रैंकिंग देखो टॉप पे हैं। आपने लास्ट मैच में देखा कितना अच्छा खेल रहे थे, कवर ड्राइव्स देखने वाले थे इनके, मुझे तो बहुत पसंद है। उम्मीद करूँगा कि आपको भी अच्छे लगते हैं। मैंने इनको टीम में पिक किया है। जैक क्रॉली को मैंने फिर से पिक किया है। कई बार क्या होता है, एक प्लेयर आपको जब जितवाता है तो आपको लेने का मन करता है। ये जो 91 पॉइंट थे ना जैक क्रॉली के, यही मेन रीज़न बने थे लास्ट मैच बहुत अच्छा जाने का। तो उम्मीद करूंगा जैक क्रॉली वैसे ही कुछ करके दे, बस फ़र्क ये पड़ा है इस बार सिलेक्शन बहुत हाई है। बाबर आजम जितने मर्जी बारी आप देखो इनको आउट हुए हो जीरो पे, फिर भी हर बंदा इनको पिक करेगा, क्योंकि सबको पता है बाबर आजम पाकिस्तान की मेन बल्लेबाजी का आप कह सकते हो रीढ़ की हड्डी है, यानी कि सबसे ज़रूरी चीज़। तो बाबर आजम को स्कोर करना है तो पाकिस्तान का स्कोर बड़ा होगा। इनके साथ साथ फ़खर जमान है, ये भी अच्छा खेल रहे हैं, लास्ट मैच में अच्छा नॉक था, इनको भी पिक कर सकते हो। शान मकसूद हैं, इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं, अगेन डिफरेंशियल रहेंगे। डिफरेंशियल प्लेयर मैं कहूँगा आपको फोर मेंबर में ट्राई कर सकते हो इनको या सौद शकील को, किसी एक को। ग्रैंड लीग में आप क्या करोगे, दोनों को ट्राई करोगे, क्या करोगे, इमामुल हक को ड्रॉप करोगे, फ़खर या बाबर में से किसी एक को ड्रॉप करोगे, और उस केस में इंग्लैंड के ओपनिंग बॉलर लोगे साकिब महमूद, लुइस ग्रेगोरी, और साथ में क्या करना फिर मिडल ऑर्डर के पाकिस्तान के बैट्समैन लेने हैं सौद शकील और शान मकसूद। ये ध्यान रखना, ये ग्रैंड लीग कॉम्बिनेशन ऐसे लोग बिल्कुल ही कम लाएंगे। जेम्स विंस है, मुझे बहुत पसंद है, मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है ये प्लेयर। मैं कहूँगा एलिगेंस के मामले में जितने भी प्लेयर्स खेल रहे हैं उसमें ये बहुत अच्छा है। इसके शॉट ना देखने वाले होते हैं, एक अलग मज़ा आता है। ये बीस रन भी करेंगे ना, अगर बीस रन में दो कवर ड्राइव एक पुल, इतने माहिर खिलाड़ी हैं, इनके पास शॉट्स बहुत हैं। और इमामुल हक का बात पहले ही किया, सबसे पहले ये शफीके खेलते भी हैं तो हम ट्राई नहीं करेंगे, एक मैच में इनका लिस्टे में पंद्रह ही रन है। ऑलराउंडर्स में दोस्तों मैंने लुइस ग्रेगोरी है, उनको लास्ट मैच में पिक किया था, लेकिन आज मैं अभी इनको टीम में नहीं ले रहा हूँ। शदाब खान है, इनको भी आप ले सकते हो, लेकिन मैं गया हूँ बेंजामिन स्टोक्स के साथ। बेन स्टोक्स को टीम में लेना ज़रूरी हो जाता है, पिछले मैच में कुछ नहीं किया, कोई बात नहीं, आप जानते हैं सिलेक्शन कितना रहेगा, बाद में बढ़ेगा, ये प्लेयर अच्छे हैं। ऑब्वियसली लास्ट मैच में ज़्यादा रोल नहीं मिला, बल्लेबाजी ही नहीं आई, बट अगर इंग्लैंड पहले बल्लेबाजी करता है रोल पूरा मिलेगा इनको। फील्डिंग में भी कैचिंग पोजीशंस पे रहती है, I think एक कैच इन्होंने लास्ट मैच में भी किया ही है। फ़हीम अशरफ है, सौद शकील है, यहाँ पे लास्ट पे आते हैं ऑलराउंडर सेक्शन में। ये सभी प्लेयर ऐसे हैं जो डिफरेंशियल वर्क कर सकते हैं, फ़हीम हो, सौद शकील हो, शदाब और ग्रेगोरी का सिलेक्शन हाई है, ये भी नोटिस करने वाली बात है। लास्ट मैच में ग्रेगोरी का कम था तब हमने पिक किया था। बॉलिंग सेक्शन में दोस्तों मैंने यहाँ पे साकिब महमूद को फिर से लिया है, लास्ट मैच में मेरे को जिसने प्लेयर ने अच्छे पॉइंट दिए मैं क्यों छोड़ूंगा। सेम चीज़ क्रेग ओवरटन की, मैंने वीडियो के टाइम पे क्रेग ओवरटन का आप चेक करिए, पिछले मैच में बोला था इनका सोलह परसेंट सिलेक्शन है, लेकिन मैं इनके बिना नहीं जाऊंगा, इनको ग्रैंड लीग में भी सीवीसी आप कर सकते हो। फिर मैंने शाहीन शाह अफरीदी को लिया और हसन अली को लिया है। अब आप दोस्तों नोटिस करोगे मेरे पास सिर्फ और सिर्फ आठ क्रेडिट बचे हैं। ये क्यों है? क्योंकि मैंने इस बार फ़खर ज़मान को लिया है। लास्ट टाइम मैंने यहाँ पे फ़खर ज़मान को ना लेके लुइस ग्रेगोरी को लिया था, तो मेरा क्रेडिट बचा था और टीम में कहीं ना कहीं बॉलर एक्स्ट्रा भी आ सकता है। फिर आपको ये करना है, कर सकते हो, लेकिन इस बार ही मैंने सौद शकील को टीम में लिया है। पीयूष भाई हमें सौद शकील नहीं चाहिए, कोई बात नहीं, उस केस में आप शान मकसूद को ले लो। मैंने सौद शकील को इसलिए लिया है क्योंकि लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलिंग भी कर सकते हैं कुछ, प्लस रन आपको ये ऊपर आते दिख रहे हैं मकसूद से।
ये रीज़न है मैंने सऊद शकील को प्रेफर किया है। शान मकसूद ज़्यादा आप कह सकते हो, शोएब मकसूद इनफैक्ट मुझे कहना चाहिए, शान मसूद एक दूसरे प्लेयर हैं। शोएब मकसूद आपके लिए क्यों अच्छे हैं? क्योंकि वो एक्चुअली फॉर्म में बहुत अच्छी हैं। कायदे आज़म ट्रॉफी बहुत अच्छा खेले, पीएसएल बहुत अच्छा खेले, तभी चौंतीस साल की उम्र में उनको वापस बुलाया पाकिस्तान की टीम में। और यहाँ पे ये मेरा है कॉम्बिनेशन सीवीसी, अगेन मेरे बाबर आजम हैं, ठीक है, मेरे कैप्टन बाबर आजम रहेंगे। वाइस कैप्टनसी मैं काफ़ी सोच रहा था क्या बेन स्टोक्स को दी जाए, क्या डेविड मलान को दिया जाए। तो अभी के लिए मैंने क्या किया, मैंने अपनी captaincy Babar Azam, vice captaincy Craig Overton को दी है, एक डिफरेंशियल प्लेयर को। ओवरटन के नाम में टन है, टन का मतलब होता है सेंचुरी, लेकिन ये है बॉलर, कुछ कुछ कॉन्ट्रीब्यूशन दे सकते हैं। मान लो इंग्लैंड को सिक्स डाउन पर बल्लेबाजी जाती है तो सिक्स डाउन पे कौन आएगा? क्रेग ओवरटन आएंगे। यही इनका थोड़ा सा साकिब महमूद के ऊपर एडवांटेज है, जो कि जेन्युइन बॉलर है। उम्मीद करता हूँ आपको कुछ अच्छा लगा। बेसिकली लास्ट मैच जैसी ही टीम है, एडिशन हुआ है फ़खर जमान का, डिलीशन मैंने यहाँ से किया है लुइस ग्रेगोरी का। आपको चेंज करना चाहो तो चेंजेस कर सकते हो। टेलीग्राम का लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन से मिल जाएगा, टॉप के कमेंट से भी आपको मिल जाएगा, आप दोनों में से कहीं से भी आ सकते हैं। मैं सजेस्ट करूंगा टॉप का कमेंट देख के आएँ, कभी कोई पैसे मांगे तो उसे उल्टा अंगूठा दिखा दें और इस वीडियो पे सीधा अंगूठा दिखा दें, यानी लाइक कर दें भाई, अंगूठा नहीं दिखाना, नीचे नीचे लाइक कर दें।